जो परमात्मा अनादि काल से एक्सपीरियंस्ड है सृष्टि के चलाने का, उसकी व्यवस्था इतनी तगड़ी है कि हमें कोई मति को टांग अड़ाने की आवश्यकता ही नहीं है। जहाँ जहाँ हमारी बुद्धि लगती है, हमारी मति लगती है, वहाँ वहाँ ही हम दोष पैदा करते हैं और अपने आप को परेशान करते हैं। क्यों करना है ऐसा? हम आपसे कहते हैं आपने साठ साल का जीवन जिया है, साठ साल उम्र होगी एवरेज आपकी, अगर एवरेज पकड़ लेते हैं, उसमें बीस साल तो आपकी मति मंद में चले गए, अकल ही नहीं थी। ठीक है, बीस साल गिनूं, बीस साल तो होंगे ही, पंद्रह अठारह तो खेल कूद में चले जाते हैं, खिलौने तोड़ने में, खिलौने फेंकने में, खिलौने के लिए लड़ने में। तूने मेरा खिलौना तोड़ दिया, तूने मेरी नोटबुक तोड़ दी, पेंसिल तोड़ दी, अब मुझे दो पेंसिल ला के दे, ये रोने और मूर्खताओं में। ठीक है, बीस साल में आते आते आदमी को थोड़ी सी समझ आती है, पर अनुभव नहीं होता, अनुभवहीन व्यक्ति होता है। बीसवें साल में प्रवेश होते होते तो व्यक्ति के चित्त में आज के समय में इतने दोष पनप जाते हैं। काम सबसे पहला जो वार करता है, उसके बाद उसका चिंतन, काम के प्रति का जो चिंतन है इंसान को, वो विकसित होने नहीं देता, पूरी तरह से योग्यता का निखार आने नहीं देता, और उस व्यक्ति के चिंतन में आधे से ज़्यादा साल उसके नष्ट हो जाते हैं, पाँच साल या दस साल। कभी कोई कैरियर बना लेता है तो कोई कैरियर इसमें बर्बाद भी कर देते हैं। अनेकों उदाहरण आपके सामने होंगे। ठीक है, काम के चलते जब काम डंक मारता है तो व्यक्ति इतना बेचैन और परेशान हो जाता है, उसमें इंसान की बुद्धि क्या ही काम करेगी। और फिर उस बहते हुए प्रभाव में, प्रवाह में ऐसे ऐसे लोग मिलते हैं उस बचकाने जीवन में, उस टीन एज में, कि बड़े अच्छे अच्छे अनुभव दे जाते हैं और उस अनुभवों से आप सीखते हैं कि ऐसे व्यक्तियों से दोस्ती नहीं करनी चाहिए, ऐसे व्यक्तियों को अपने अनुभव शेयर नहीं करने चाहिए। पच्चीस तीस तक आते आते आपको अनुभव होता है, आपका विवाह हो जाता है, शादी हो जाती है, बच्चा पैदा हो जाता है, तब आपको ये समझ आती है कि मैं माँ या मैं पिता बनाऊं, मेरा बाप ठीक था, जो कहता था वो सही था। ये अनुभव तीस के बाद आता है। आप समझो ये बेसिक अनुभव है कि माता पिता सही होते हैं, पर वो कितने साल में आती है समझ। ठीक है, तो आधी उम्र तो आपकी नासमझी में चली गई। पचास के बाद शरीर काम खत्म करने लगता है अपना, कैल्शियम कम, बी ट्वेल्व कम, डी थ्री कम, आंखों की रोशनी कम, कैटरेक्ट, फलाना ढिमकाना, घुटने नहीं ठीक है, कमर नहीं ठीक है, आदमी का ध्यान कहाँ जाएगा? सारा शरीर में। ठीक है, समझदारी के कितने साल होते हैं आपके पास ईमानदारी से, जिसमें आप ये कहते हो कि अब मैं पूरी तरह से समझदार हूं?
बस 25-30 साल, इससे ज्यादा नहीं। ठीक है, मुझे ये बताओ, 25-30 साल की छोटी सी उम्र है आपके पास, छोटा सा ड्यूरेशन है, छोटा सा टाइम पीरियड है, उसमें आप अनादि अनंत देवेश विश्वेश्वर, जो परमात्मा अनादि काल से एक्सपीरियंस्ड है सृष्टि के चलाने का, और आपको तो अभी 30 साल तक ही आई है, 25-30 साल का आपको अनुभव होगा समझदारी का, उसमें आप उसे सलाह देते हैं या आप उसमें टांग अड़ाते हैं कि ये ऐसा नहीं है, ऐसा होना चाहिए था, तो हम मूर्खता से ज़्यादा कुछ कर रहे हैं। अनादिकाल से सृष्टि चली आ रही है और सुव्यवस्थित चल रही है, चल रही है। आपने चलाई? सूर्योदय आपसे होता है, सूर्यास्त आपसे होता है, ऋतुएं आपसे बदलती है, दूध आपने सफ़ेद बनाया, आपने व्यवस्था की कि बच्चा पैदा हो तो दूध आना चाहिए, आपने कहीं एप्लीकेशन डाली थी? नहीं डाली थी। आता है ना, होता है ना। बच्चे की व्यवस्था माँ के शरीर में बच्चा आने से पहले व्यवस्था होती है, आपने की? नहीं की। व्यवस्था है, तो उसकी व्यवस्था इतनी तगड़ी है कि हमें कोई मति को टांग अड़ाने की आवश्यकता ही नहीं है। जहां जहां हमारी बुद्धि लगती है, हमारी मति लगती है, वहां वहां ही हम दोष पैदा करते हैं और अपने आप को परेशान करते हैं। क्यों करना है ऐसा? जो एक्सपीरियंस्ड है वो कह रहा है कि पानी कम डलने से रोटी बनेगी, तो बनने देना। हलवा क्यों बनाना है तुम्हें? और हलवा मीठा डलने से ही बनता है, तो नमक क्यों डालना है? दलिया क्यों बनाना है आपको? जो बना रहा है वो सही बना रहा है। जो जहां आपके व्यक्तित्व को निखारने के लिए जिन व्यक्तियों की ज़रूरत है, जिन घटनाओं की ज़रूरत है, वो वो ला रहा है। और जहां आपकी उन्नति रुक रही है, ऐसे लोगों को आपसे दूर कर रहा है, तो वो व्यवस्था उसकी है, उसे हो जाने दो।